Hello friends, welcome to my channel Taste Riders. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कि किस इंसान का दिल नहीं करता है कि वो सदा जवान, खूबसूरत और GLOWING SKIN हो, रिंकल्स ना हो, आई बैग्स ना हो, बाल काले रहें और मतलब HEALTHY रहें और एक मेंटेन करें एक प्यारा सा फिगर। ठीक है, कौन सा वो इंसान है जिसका ये मन नहीं करता है, तो वो कमेंट ज़रूर करें कि मेरा मन नहीं करता है। और जिन लोगों को दिल करता है कि हम इस तरह के खूबसूरत सदा जवान बने रहें, तो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ ऐसे टॉप फाइव विटामिन्स जिनको खाने से अगर जिन जो आप उससे जो रिच फूड लेते हैं, अगर उसकी जो डाइट है आप बैलेंस्ड रखते हैं, उन विटामिन्स को अपने खाने में शामिल करते हैं, तो ये मेरा दावा है, ये मेरा दावा है कि आप जो है पचास की उम्र में पच्चीस के लगोगे और पच्चीस की उम्र में <laughs> नज़र ही नहीं आओगे। तो फ्रेंड्स, जोक्स अपार्ट, जोक नहीं करना है। तो आज तो बात करने वाले हैं उन विटामिन्स की। तो वो जो विटामिन्स हैं वो है विटामिन ए। तो विटामिन ए जो है रेटिनॉल, वो होता है हमारे स्किन के लिए, हमारी आँखों के लिए, हमारे बालों के लिए, मतलब ऑल ओवर वो वर्क करता है आपके बॉडी के ऊपर। जो नेक्स्ट विटामिन है दैट इज़ विटामिन सी। तो विटामिन सी रिच फूड जो है वो मैं सारा आपको जो है आप यहाँ पे जो नेक्स्ट है स्क्रीन्स में देख लोगे कि विटामिन सी रिच फूड कौन सा है, वो सारा मैं आपको बता दूंगी, आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और इसका वर्क क्या होता है, ये आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, आपकी सेल्स को रिपेयर करता है। जो विटामिन सी है, अगर आप विटामिन सी और विटामिन ई इकट्ठे होकर के ले लें और ये एक दूसरे को इस तरह से सपोर्ट करते हैं जिस तरह से अगर आप हल चलता है तो बैल जो है वो गाड़ी को जिस तरह खींचते हैं ना, धीरे धीरे चाहे खींचते हैं, तो इसी तरह से ये भी अपना slowly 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 work करते हैं। तो जिस तरह से गाड़ी के बिना बैल अधूरा है और बैल के बिना गाड़ी अधूरी है, तो उसी तरह से विटामिन सी और विटामिन ई की जोड़ी है जो अगर ये दोनों अच्छी से मिल जाएं तो आपकी स्किन के ऊपर बहुत ही अच्छा जो है इफ़ेक्ट देते हैं, जिसको बोलते हैं एक जादू हो जाता है, जादू, ठीक है? क्योंकि विटामिन सी आपकी जो स्किन के लिए ये भी बहुत ही अच्छा विटामिन है। जो नेक्स्ट विटामिन है दैट इज़ विटामिन के। तो विटामिन के का क्या वर्क होता है? विटामिन के के वैसे बहुत सारे काम होते हैं। आपकी जो है क्लॉटिंग में उसका बहुत बड़ा काम होता है, ब्लड क्लॉटिंग में। बट यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं, हम अब खूबसूरत होने की बात कर रहे हैं, देन विटामिन के का काम होता है कि जो जिन लोगों के आँखों के नीचे आई बैग्स बन जाते हैं, मोटे मोटे आई बैग्स बन जाते हैं, आंखें सूजी सूजी सी रहती हैं, तो अगर वो विटामिन के रिच फूड अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो उनके फेस से जितनी भी स्वेलिंग है, जो आई बैग्स हैं, वो धीरे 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 करके गायब होने वाले हैं। अब जो नेक्स्ट विटामिन है that is vitamin B complex. तो बी विटामिन के ऊपर मैंने जो है वीडियोस बना रखी हैं, उसके ऊपर डिटेल से आप जानकारी लेना चाहते हो तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप विटामिन बी के बारे में सारा कुछ जान सकते हो कि विटामिन बी जो है आपके नर्वस सिस्टम, जो आपके अंदर से नर्वस सिस्टम है, जो आपकी नर्व्स हैं, आपका जो खून जो अंदर दौड़ रहा है, तो वो जो खून है ना वो अच्छी से जब तक दौड़ेगा तो आपके सेल्स है ना जो मज़े करेंगे, ठीक है ना। तो जब विटामिन बी की कमी हो जाती है तो उससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती है, और अगर विटामिन की बी की बहुत ज़्यादा कमी हो जाए तो स्किन एक तरह से झुलस जाती है, जिसको बोलो झुलसी हुई स्किन हो जाती है। तो उसमें vitaminB12 का भी बहुत बड़ा रोल होता है। इसमें जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है इसमें एट विटामिन्स होते हैं, ये एट विटामिन्स का ग्रुप है जो स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिट देता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि विटामिन बी के जो जितने भी फूड हैं, अगर आप उसको खाते हो, अपनी डाइट में शामिल करते हो, देन आपको जो है स्किन आपकी healthy and glowing and radiant skin होगी आपकी, आप बहुत ही खूबसूरत लगोगे। और विटामिन ई के बारे में तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ, विटामिन ई का भी स्किन के ऊपर बहुत ही अच्छा रोल होता है। और विटामिन ई और विटामिन सी जब मिल जाते हैं तो वो सोने पे सुहागे का काम करते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे आज के टॉप फाइव विटामिन्स जो आपको यंगर बनाने में बहुत हेल्प करते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, stay happy and healthy. तो फ्रेंड्स जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक टिंग करके पहुंच जा सके।